हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे और आपके अपने YouTube channel all in one में। तो जो आपके लिए मैं Important अपडेट आया लेके आया हूँ, ये ऑफिशियल अपडेट है एक jkssb की तरफ से, जो कि जम्मू एंड कश्मीर पुलिस में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट निकली थी। उसमें एज रिलैक्सेशन की बात कर रही थी, चल रही थी कि दो, टू, दो साल की एज रिलैक्सेशन मिलेगी या नहीं, या फिर कितनी एज रिलैक्सेशन मिलेगी नहीं। तो गाइस जैसे कि आप जानते हैं कि आज सेवन है, सेवन, सेवन्थ है, सेवन्थ ऑफ दिसंबर और टेंथ को उसकी लास्ट डेट है। तो गाइस यहाँ पे jkssb ने एक ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ निकाला है, जिसमें उन्होंने क्लियर करा है कि एज रिलैक्सेशन, अ, मिलनी है या नहीं मिलनी है, ठीक है। तो, अ, हम वही डिस्कस करेंगे। उससे पहले जो हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना है, अगर कोई डाउट है तो कमेंट ज़रूर करना है। तो गाइज़ ये देखो यहाँ पे एक प्रेस रिलीज़ निकाला, हालांकि jkssb ने ये एलिगेशंस को रिफ्यूट करने के लिए एक निकाला, पर इसमें उन्होंने क्लियर कर दिया एज रिलैक्सेशन का। तो यहाँ पे jkssb ने बोला है कि जो एलिगेशन लगा रहा था, एक न्यूज़पेपर है कोई जिसका नाम है अर्ली डेली अर्ली टाइम्स, एक न्यूज़पेपर है, तो उसमें, उसमें एक न्यूज़ छपी थी जिसका था recruitment for S I post SSB ignores L G direction. तो गाइस यहाँ पे jkssb यही बोलने की बात बोल रहा है कि ये जो, अ, न्यूज़पेपर है इनको नॉलेज नहीं है, इसके रिपोर्टर को नॉलेज नहीं है, क्योंकि सही भी बोल रहा है jkssb। jkssb का एज बढ़ाने में या घटाने में या कोई भी रिक्रूटमेंट रूल फ्रेम करने में jkssb का कोई रोल नहीं होता, नो रोल। अगर आप एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न हैं या आप एक अच्छे नॉलेज वाले पर्सन हैं तो आपको पता है कि jkssb रूल्स फ्रेम नहीं करता है, वो सिर्फ जो रूल्स पीछे से आते हैं, क्वालिफिकेशन सिलेबस वगैरह जो आइडेंटिंग डिपार्टमेंट होता है, जिस जो पोस्ट एडवर्टीज़ करता है, इस केस में होम डिपार्टमेंट है, तो उन्होंने वो करना होता है। यहाँ पे jkssb ये लिख रहा है कि उनको कोई भी नॉलेज नहीं है, उनको लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग है उनको कि गवर्नमेंट कैसे फंक्शन करती है, और ये सारा इसमें करता है। और यहाँ पे इस पैरा में jkssb पूरा बताता है कि इनका कोई रोल नहीं है, आइडेंटिटी डिपार्टमेंट जो होता है उसका रोल रहता है इसमें एज रिलैक्सेशन में। और यहाँ पे रेफरेंस वगैरह रूल देता है कि ऐसे ऐसे हुआ कि उन्होंने मतलब जैसे ही होम डिपार्टमेंट से उन्हें पोस्ट इंक्रीज़ करने का ऑर्डर आया था तो वो उन्होंने इंक्रीज़ कर दी थी, ठीक है, मतलब 800 से 1200 कर दी थी, तो उसके रिगार्डिंग jkssb ने एक वो निकाल दिया था, मतलब ऑर्डर निकाल दिया था। तो अब ये देखो, ये Important आपके लिए पैरा, इसको मैं पढ़ के बताता हूँ। In so far as proposal relating to age relaxation, uh, to relaxation of upper age limit from 28 to 30 years is concern, the same is under process. Guys बोल रहे हैं कि हंड्रेड होम डिपार्टमेंट में अंडर प्रोसेस है वो, and as and when notification issued by the said department they shall be take consequential action may be required like it was done in case of increase in number of post on prompt basis. It is important to note that recruitment process is governed by statutory govern, uh, provisions and its each step is scrutinized both by general public as well as court. तो गाइस ये देखो यहाँ पे ये क्लियर कर रहे हैं कि जो एज रिलैक्सेशन का जो है आपका मुद्दा है 28 से 30 साल, वो अंडर प्रोसेस है, क्योंकि एलजी ने ट्वीट कर दिया तो एलजी ने ऐसे थोड़ी ट्वीट किया है, तो अंडर प्रोसेस है होम डिपार्टमेंट में, ठीक है। होम डिपार्टमेंट क्या करेगा, नोटिफिकेशन निकालेगा जब, तब भी एक jkssb on prompt basis पे, मतलब उसी वक्त एक नोटिफिकेशन निकालेगी और आप आपको उसके रिगार्डिंग बता देगी जो भी उसका होगा एज होगी। तो गाइज़ आप बोलो, आप बोलोगे अब दस को लास्ट डेट है तो गाइज़ लास्ट डेट ये थोड़ी है कि आप jkssb पोर्टल फिर से खोल सकता है। शायद दस दस टू पंद्रह दिन वो फिर से आपको दें, ठीक है? अगर एज बढ़ेगी तो बढ़ जाएगी, वैसे 99 परसेंट चांस है कि एज ट्वेंटी ईयर से लेकर थर्टी ईयर हो जाएगी, ठीक है? तो ये था आपके लिए Important अपडेट और यहाँ पे jkssb ने ये प्रेस रिलीज़ तो उनके रिगार्डिंग निकाला है, जो अर्ली टाइम्स वाले हैं। न्यूज़पेपर वाले कि उनको कोई नॉलेज नहीं है तो सही में भी है कि jkssb ने जो यहाँ पे क्लैरिफिकेशन दी है, वो सही है। और जब भी आपको आएगी पोर्टल पे अपडेट होगी, आपको टेंशन नहीं लेनी है jkssb का पोर्टल चेक करते रहना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, हम भी अपडेट्स देते रहेंगे आपको इसके रिगार्डिंग और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना है। तो यही थी आपके लिए अपडेट एस I के जो एज रिलैक्सेशन है उसके रिगार्डिंग।